हेलो इगनू स्टूरेंट्स वेलकम टू दू चैनल जीपी एच बुक्स आई होप यू आ डूइंग गोड़ा जिस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं जितने भी आपके प्रैक्टिकल स्केजूल होने हैं जून 2022 एग्जामिनेशन के बाद जी हां फ्रेंड्स आपके थ प्रैक्टिकेशन आइकन ओन ताकि जितने भी वीडियो इस अप्लोड होंगे उनके नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलते रहेंगे और कोई भी इंपॉर्टेंट जानकारी आप स्किप नहीं करेंगे इस उचली वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बात करते है आपके शिमला रीजनल सेंटर की तरफ से जितने भी स्टूडेंट से जो शिमला रीजनल सेंटर से बिलाउंग करते हैं सो उनके लिए मैं तो पून जानकारी है आपको कोई परिशानी ना हो आप डिरेक्ली डिस्क्रिप्शन आपन कीजिए और अपने रीजनल सेंटर का आप लिंक देख सकते हैं शिमला रीजनल सेंटर की जितने भी स्टूडेंट से वो देख सकते हैं BCA, MCA, BCA, MCA न्यू प्रोगराम के स्टूडेंट से जितने भी उनके लिए यहाँ पर virtual mode में उनके practicals होने वाले हैं Google meet के द्वारा आपका यह practical होने वाला है ठीक है यहाँ पर note भी दिया गया है The practical link will be sent to the student on their mobile numbers जितने भी students हैं जो eligible हैं इसके लिए उनके email address पर और यह mobile number पर आपको भेज दिये जाएंगे लिंक्स तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं साथी साथ यहाँ पर आपको डॉक्टर प्रातियुष गुलेरिया का number दिया गया है अगर आपको कोई भी contact करना है तो आप इस पर कर सकते हैं morning और evening session में आपके जो practicals हैं वो होने वाले हैं timing is given 10 a.m. to 4 p.m. आपके practicals होने वाले हैं तो आप यहाँ पर अपने practical का schedule जरूर देख लें अगर आप शिमला regional center से belong करते हैं बहुत important information आपके लिए यह है अगले regional center की बात करते हैं friends जो है आपका NOIDA regional center NOIDA regional center की तरफ से भी BCA और MCA के students के लिए वायवा का schedule जारी कर दिया गया है आप देख सकते हैं BCA MCA project वायवा date and time was schedule जिके regional center NOIDA link यहाँ पर आपको बता दिया गया है date आपको बता दिया गयी है आप यहाँ पर देख सकते हैं जितने भी students हैं आपको enrollment number के साथ आपका course और email address भी दिया गया है ताकि किसी प्रकार की कोई confusion ना हो अगर आप NOIDA regional center के student है यह permission आपके लिए है आप इसको जरूर देख लिए अगर आप BCMC student है NOIDA regional center से belong करते हैं अगली बात करते हैं friends पतना regional center की यहाँ पर आपको BSCG and BSC BCH practical schedule कर दिये गए हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं examination center is given examination center का code दिया गया है आप यहाँ पर click करकर check कर सकते हैं click here सबसे पहले हम open करते हैं यह list को यहाँ पर आप देख सकते हैं list दे दी गई है आपको zoom in करकर list को देखना होगा ताकि आपको detailing भी पता चल सकें तो अगर आप पतना regional center के student है तो यह बहुत important है आप इसको जरूर देख लें इसी तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं अपने course के according और अपने examination center के according आप यहाँ पर देख सकते हैं अगली बात करते हैं friends यहाँ पर notice भी जारी करके आपको दिया गया है और यहाँ पर आपको google form का link भी दिया गया है तो आपको अपना google form भी कल तक जरूर भर कर देना है 59.2022 यहाँ पर दिया गया है तो यह google form है बहुत यह असान सा google form होता है जिसमें आपको अपना name, email address, आपको यहाँ पर enrollment number और course in which you want to enroll आपको enroll करना है आप यहाँ पर click कीजिए और अपने course के लिए आप अपने आपको enroll कर सकते हैं और आप किस examination center पर अपना practical देना चाहते हैं वो भी आप choose कर सकते हैं ठीके mobile number gender और submit पर click करना है पतना regional center के students को यहाँ पर BSCG और BSC BCH के लिए गूगल form भरना बहुत ज़रूरी है अगली बात करते हैं कॉलकाता regional center की कॉलकाता regional center की तरफ से भी यहाँ पर आपको BSCG के प्रोग्राम के लिए practical के list जारे करके दे दी गई है geography की अगर हम बात करें सबसे पहले geography की बात करते हैं general category ठीक है यहाँ पर आपके 8th of September से practical start होने वाले हैं तो आप इसको देख सकते हैं अगर आप कॉलकाता regional center के student है इसी तरह से हम बात करते हैं friends आपके BBYCL practicals की तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 5 pages की यह long list है अगर आप भी इसके लिए eligible हैं तो आप इसको जरूर देख लें यह बेहर इंपोर्टेंट है इसी तरह से आप सभी programs का यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर detailing given है accordingly अगर आप कॉलकाता regional center के students हैं तो यह बेहर इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन हैं जितने भी students हैं इनके पस practicals के subjects हैं तो उनको यहाँ पर perform करना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है क्योंकि आपके जो practical के examinations होते हैं उनके marks भी आपके degree को complete करने में help करते हैं अगर आप यह pass नहीं करेंगे तो आपके degree complete नहीं होगी So this is really mandatory and important for you all Okay so I hope यह video आपके informative रही होगी Friends stay tuned with the channel for more update जल्दी मिलेंगे एक नहीं वीडियो के साथ